नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। Guess Paper की सीरीज में आज हम स्टार्ट करेंगे आपका Drama Art In Education के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपका रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का BEd 1st Year का आपका सब्जेक्ट रहता है। 2024 की Guess Paper की सीरीज में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ, 100% आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी वीडियो आपकी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की BEd 1st Year की बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए आज का पेपर स्टार्ट करते हैं। शिक्षा में कला, संगीत और नाटक में कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको इंपॉर्टेंट मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट किया जाए। देखिए जो ये पेपर है इसमें काफ़ी चीज़ें आपकी मतलब डिफरेंट रहती हैं और काफ़ी अलग-अलग तरह के क्वेश्चन इसमें आपको देखने को मिलते हैं और ये क्वेश्चन आपके, आपके मॉडल पेपर में भी नहीं मिलते, ठीक है ना। तो थोड़ी सी दिक्कत बच्चे को होती है। तो मैक्सिमम तैयारी जो आपको इस चीज़ की करनी है, इस पेपर की करनी है, वो आपको इंटरनेट का प्रयोग करके ही करनी है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। भारतीय रंगमंच में सौंदर्य की संकल्पना पर प्रकाश डालिए। और क्या पूछता है कि भारतीय चित्रकला के छह अंगों का वर्णन कीजिए, ठीक है। सारे क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट रहते हैं भाई, बहुत ही अजीब सा पेपर ये रहता है, ठीक है। भारतीय प्राचीन रंगमंच की व्याख्या कीजिए और भारतीय व यूरोपीय सौंदर्य शास्त्र में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दृश्यात्मक प्रस्तुति के विभिन्न प्रकारों और उनके कलात्मक रूपों पर एक निबंध लिखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विकासशील भारत में शास्त्रीय संगीत की स्थिति क्या है, या फिर भारतीय मृण्मय मूर्ति कला का संक्षेप में इतिहास वृत्त दीजिए, या फिर भारतीय त्योहारों व शिक्षा में उनके कलात्मक महत्व पर अपने विचार में व्यक्त कीजिए, या फिर भारतीय हस्तशिल्प की परंपरा क्या है, इसमें विकास के कौन से पहलू हैं। सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि बहुत ही कम क्वेश्चन इसमें आपको रिपीटेड देखने को मिलेंगे, ठीक है ना, इसलिए थोड़ा सा पेपर काफी अजीब सा हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, अ, माध्यमिक स्तर की स्कूली शिक्षा में कलाओं और शिल्पों का क्या महत्व है, या फिर कला और शिल्पों के अर्थ तथा संकल्पना के बारे में संक्षेप में लिखिए, और भारत में, अ, शिक्षा में भारतीय उत्सवों का, उत्सवों का क्या कलात्मक महत्व है। यानी कि सीधी सी बात है भाई, कला और शिल्प आपको करके जाना है, इंपॉर्टेंट रहता है। इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, भारतीय समकालीन कला की, भारतीय समकालीन कला को समझाइए, या फिर समकालीन भारतीय कलाओं और कलाकारों के बारे में विस्तारपूर्वक लिखिए। भारतीय नृत्य कितने प्रकार के हैं समझाइएगा, ठीक है। रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। छाया चित्रकला के विकास क्रम का विवरण देते हुए आधुनिक फोटो तकनीकी का परिचय दीजिए, या फिर फोटोग्राफी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। रिपीटेड क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इलेक्ट्रेशन के विषय में आप क्या जानते हैं या फिर इलेक्ट्रेशन के विषय में आप क्या जानते हैं, वही रिपीटेड क्वेश्चन है, बिल्कुल सेम इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। वैश्वीकरण के युग में लोक कलाओं के संवर्धन पर विचार व्यक्त कीजिए, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। Folk art in the period of globalisation, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ग्राफिक्स की विभिन्न शाखाओं को समझाइए या फिर ग्राफिक्स या छाया चित्रण पर संक्षिप्त विचार दीजिए और ग्राफिक डिजाइन और प्रिंट मेकिंग के मध्य अंतर के बारे में लिखिएगा, ठीक है। तो एक ही क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शिक्षा में कला व कला में शिक्षा के विभेद को लिखिए या फिर कला एवं व्यावसायिक योग्यता की अवधारणा का वर्णन विद्यालय शिक्षा में कीजिए। शिक्षा में कला और कला में शिक्षा में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। और भारतीय कला एवं व्यावसायिक परंपराओं की विमाओं का वर्णन कीजिए। शिक्षा में कला और व्यवसाय की उपदेयता का वर्णन कीजिए। रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शिक्षा में कला व कला में शिक्षा विषय पर तुलनात्मक विवरण प्रस्तुत करिए, रिपीटेड क्वेश्चन अगेन। और शिक्षा में सहायक नाट्य कला की विभिन्न तकनीकों की चर्चा कीजिए या फिर शिक्षा में भारतीय कलाओं के क्या आयाम हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूर्व व पश्चिम के कला आंदोलन की प्रमुख विशेषताएं बताइए या फिर पश्चिम व पूर्व कला प्रचलन की समझ को अपने विचारों में व्यक्त कीजिए। थोड़ा सा बस घुमा के पूछा है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। शिक्षा में प्रदर्शन कलाओं की प्रकृति व महत्व का मूल्यांकन कीजिए या फिर शिक्षा में कला प्रदर्शन की प्रकृति एवं महत्व को व्यक्त कीजिए, अगेन रिपीटेड। और शिक्षा में प्रदर्शन कलाओं का क्या महत्व है, रिपीटेड क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दर्शन कला के दार्शनिक व सामाजिक पक्षों की चर्चा कीजिए या फिर शिक्षा में दृश्य कला से क्या तात्पर्य है, दृश्य कला के दार्शनिक एवं सामाजिक अनुप्रयोगों का वर्णन कीजिए। दृश्य कलाओं की विभिन्न विधियों का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत करिए। रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। कठपुतली कला पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए और कठपुतली के विभिन्न प्रकारों के बारे में बताइएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नाट्यशाला तकनीकों के शिक्षा में योगदान को समझाइए या फिर नाटक के शिक्षण शास्त्र की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। नाटक के प्रकार एवं नाटक गृह प्रविधि के शिक्षा में महत्व को उल्लेखित कीजिए और नाटक प्रदर्शन कला का आधार है, इसके विषय में लिखिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मंच व्यवस्था से आप क्या समझते हैं या फिर रंगमंच की परंपराएं लोक से शास्त्रीय की ओर विकसित हुई है, कथन पर विचार प्रकट कीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा।
चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शास्त्रीय व लोक संगीत का तुल का तुलनात्मक अध्ययन कीजिए, या फिर शास्त्रीय व प्रादेशिक कला के सीधे प्रसारण एवं संकलित प्रसारण के संदर्भ में अपने विचार व्यक्त कीजिए, या फिर शास्त्रीय रंगमंच कला की वस्तुकला क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नृत्य की विभिन्न विधाओं के ऊपर संक्षिप्त में लिखिए, या फिर नृत्य एवं संगीत विषय का ऐतिहासिक परिचय दीजिए, या फिर नृत्य और संगीत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। रिपीटेड क्वेश्चन रहता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ओरिगेमी क्या है समझाइएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। संगीत व चित्रकला के समान तत्वों की विस्तृत विवेचना कीजिए, या फिर कला प्रशंसा के सिद्धांतों के बारे में लिखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं दोनों, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इनको टिक कर लीजिएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। वो यही थे आपके ड्रामा एंड आर्ट के most important question BEd first year के रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के 2024 के। अब बात करते हैं थोड़े से भाई विद्या के क्वेश्चन बैंक के बारे में।
तो ये जो आपका अनसोल्ड है, ये है आपका BEd 1st year के विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ्स रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की, ठीक है, 2024 की। ये आपका अनसोल्ड पेपर है, ठीक है। इस अनसोल्ड पेपर में से आपका 100% आपका हर साल पेपर आता है, ठीक है। अब इस अनसोल्ड पेपर के जो क्वेश्चन है उनका सॉल्यूशन इन विद्या के क्वेश्चन बैंक में दे रखा है। अब सीधी सी बात यही है, 100% जो एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन विद्या के क्वेश्चन बैंक में मिलता है, और दूसरी चीज इजी लैंग्वेज में मिलता है, ठीक है ना। तो अगर आप BEd 1st year में हैं और रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं और इस बार एग्जाम देने वाले हैं 2024 के अंदर, तो ये पीडीएफ्स आप मुझसे बाय कर सकते हो सारी की सारी, ठीक है। बहुत ही कम प्राइस में मैं आपको ये अवेलेबल करा रहा हूँ, बहुत सारे बच्चों ने ले भी ली है अभी तक, ठीक है। तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight four four five seven nine nine three three six, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, और एक चीज़ का ध्यान रखना, ये जो पीडीएफ है ओनली हिंदी लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, ठीक है ना। हिंदी लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, मार्केट में हिंदी लैंग्वेज में ही आती है विद्या का क्वेश्चन बैंक, इंग्लिश में नहीं आता है। अब जो इंग्लिश मीडियम का जो छात्र है, ठीक है, वो क्या करेगा, उसके क्वेश्चन आते हैं कि सर हम क्या करें। जो इंग्लिश मीडियम का छात्र है भाई, आपको ना जाकर भी सूर्य का ही क्वेश्चन बैंक लेना पड़ेगा। अब क्या दिक्कत है सूर्य के क्वेश्चन बैंक में, है ना। जो हिंदी मीडियम का छात्र है, अगर वो उसने सूर्य बाय कर लिया है तो क्या दिक्कत है। दिक्कत ये है, हिंदी मीडियम में अगर आप सूर्य बाय करते हो या इंग्लिश मीडियम में करते हो, इंग्लिश मीडियम को तो करना ही पड़ेगा क्योंकि उसके पास तो कोई ऑप्शन नहीं है, है ना।
लेकिन हिंदी मीडियम का जो छात्र है अगर वो सूर्या बाय कर, सूर्या का क्वेश्चन बैंक बाय कर लेता है तो उसका उस सूर्या में जो अनसोल्ड में जो क्वेश्चन दे रखे हैं उसका सॉल्यूशन नहीं मिलता है। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो सूर्या में नहीं मिलते हैं, लेकिन एक विद्या का क्वेश्चन बैंक ऐसा है जिसमें एक एक क्वेश्चन का आपको अनसोल्ड के सॉल्यूशन मिल जाता है विद इजी लैंग्वेज, है ना। तो अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो ये व्हाट्सअप नंबर मैंने आपको दे दिया है, इस पर आप मैसेज करिएगा, हाई लिखिएगा और बोलना सर कि मुझे रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की बीएड फर्स्ट ईयर की पीडीएफ चाहिए, तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप ये शॉप से खरीदोगे, ठीक है, तो ध्यान से खरीदना। अगर आप ये दुकान से खरीदोगे सभी क्वेश्चन बैंक तो ध्यान से खरीदना, 2024 उस पर लिखा होना चाहिए, ठीक है ना, तभी वो आपके न्यू क्वेश्चन बैंक होंगे। 2024 उसके उस पर लिखा होना चाहिए और उसके अंदर उसके अंदर आपका 2023 का पेपर भी होना चाहिए, प्लस आपका 2022 का पेपर भी उसके अंदर होना चाहिए स्टार्टिंग में ही, तो वो आपका न्यू क्वेश्चन बैंक है, ठीक है। अगर ये दोनों चीज़ नहीं है तो वो आपका पुराना है, और 2024 नहीं लिखा है तो आपका पुराना है, ठीक है। तो ये बिल्कुल न्यू पीडीएफ है, 2024 की है, ठीक है। अगर ये आप शॉप से बाय करोगे, ठीक है, तो आपको ये कम से कम काफ़ी महंगी पड़ती है ना, 1080 के आसपास आपके पैसे इसमें लग जाते हैं, ठीक है। मुझसे अगर आप ये पीडीएफ बाय करोगे तो मैं सबके सब प्रोवाइड करा दूंगा। ये आपके पैडागोजी के सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, और केवल तीन सौ रुपये में ये मैं सारी की सारी पीडीएफ आपको दे रहा हूँ, और बहुत सारे बच्चे अभी तक बाय कर भी चुके हैं, ठीक है। ड्रामा एंड आर्ट की अगर मैं बात करूँ, ड्रामा एंड आर्ट का कुछ ऐसा सीन है, विद्या का जो पब्लिकेशन है वो ड्रामा एंड आर्ट की पीडीएफ, मतलब ड्रामा एंड आर्ट का क्वेश्चन बैंक बनाता ही नहीं है, तो उस, उस केस में हम सूर्या का क्वेश्चन बैंक आपको देते हैं। और आईसीटी की ऐसी बात है, आईसीटी ना तो विद्या पब्लिकेशन बनाता है और ना ही सूर्या पब्लिकेशन बनाता है, ठीक है। तो उस केस में हम आपको आईसीटी की बुक प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो टोटल आपका सिर्फ तीन सौ रुपये में मैं सारी सारी पीडीएफ आपको दे रहा हूँ, जिसमें आपका पैडागोजी सब्जेक्ट भी होगा और एक एक पीडीएफ होगी, प्लस आपका अनसोल्ड भी होगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ रहेगा, ठीक है। और काफ़ी पैसे आपके बच जाते हैं, अगर मैं बात करूँ कंपेयर करके तो सात सौ रुपये कहीं ना कहीं आपके बच जाते हैं, ठीक है। और इजी लैंग्वेज में आपको कंटेंट मिल जाता है, एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको मिल जाता है। तो चलिए इतने रखते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नेक्स्ट पेपर के साथ। तो बने रहिएगा चैनल से, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है, ताकि उनको पता चले कि Guess Paper की सीरीज 2024 की स्टार्ट हो चुकी है रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की। और बने रहेगा, खुश रहिएगा, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं हंड्रेड परसेंट वही आएंगे, तैयार कर लेना उसको। और पीडीएफ चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर इस पर मैसेज कर देना। तो चलिए मिलते हैं, नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।